अस्सलाम वालेकुम and welcome back to Arabic. आज हम सीखेंगे कि हम अरबी में इस सेंटेंस को किस तरह से बोल सकते हैं। क्या आपने महसूस किया? क्या आपने महसूस किया? Did you feel? हम इसको अरबी में किस तरह से बोल सकते हैं, इसका हम जुमले में इस्तेमाल सीखेंगे। हमारी ये सीरीज़ है understand Arabic in four minutes. इसमें हम एक लफ्ज़ लेंगे या एक सेंटेंस या एक फ्रेज लेंगे और हम उसको सीखेंगे कि हम इसको अरबी में किस तरह से बोल सकते हैं। इस लेसन की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहां जाकर इस लेसन की पीडीएफ आप डाउनलोड कर लें ताकि आपको बाद में रिवीजन के लिए वीडियो हर मरतबा ओपन ना करनी पड़े। चलते हैं लेसन की तरफ। सेंटेंस है, क्या आपने महसूस किया? Did you feel? सबसे पहले जान लेते हैं हम इसका मतलब कि हम इसको अरबी में किस तरह से कह सकते हैं। इसका तर्जुमा अरबी में बनता है हल शाअरता। हल शाअरता, हल मतलब क्या और शाअरता आपने महसूस किया। हल शाअरता ये बोलेंगे हम मेल के लिए। अगर हमने पूछना हो किसी फीमेल से, हम किस तरह पूछेंगे? हल शाअरती। हल शाअरती, क्या आपने यानी कि फीमेल ने महसूस किया। मेल के लिए क्या बोलेंगे? हल शाअरता। फीमेल के लिए क्या बोलेंगे? हल शाअरती। अब ये हो गया इसका लफ्जी माना। अब हम देखते हैं इसका जुमले में इस्तेमाल। मेरे पास जुमला है did you feel cold. Did you feel cold, क्या आपने ठंड महसूस की? क्या आपने ठंड या क्या आपने सर्दी महसूस की? इसका सेंटेंस किस तरह बनेगा? हल शाअरतल बुरूदा। हल शाअरतल बुरूदा, क्या आपने ठंड महसूस की? ये बोला जा रहा है मेल के लिए। अगर फीमेल से पूछना हो तो आप किस तरह पूछेंगे? हल शाअरतिल बुरूदा। हल शाअरतिल बुरूदा, क्या आपने ठंड महसूस की? तो ऊपर वाला मेल के लिए, नीचे वाला फीमेल के लिए। अब एक और सेंटेंस हमारे पास है did you feel proud. Did you feel proud, क्या आपको फख्र महसूस हुआ? क्या आपको फख्र महसूस हुआ? इसका सेंटेंस किस तरह बनेगा? हल शाअरतल इफ्तिखार। हल शाअरतल इफ्तिखार, क्या आपको फख्र महसूस हुआ? ये बोला गया है मेल से। अब बोलना हो अगर यही सेंटेंस किसी फीमेल से, हल शाअरतिल इफ्तिखार। हल शाअरतिल इफ्तिखार, क्या आपने फख्र महसूस किया? हल शाअरतिल इफ्तिखार।
अब यहाँ आपकी प्रैक्टिस के लिए एक सेंटेंस है, Did you feel any regret? Did you feel any regret? क्या आपको कोई अफसोस हुआ? क्या आपको कोई शर्म महसूस हुई? Did you feel any regret? अब आपने इसका बनाना है जुमला अरबी में। आप जब जुमला बना लें तो अपने जवाबात हमें व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कीजिए। व्हाट्सएप नंबर आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब ये है उसका कि हल शारता आएगा मेल के लिए, हल शारती आएगा फीमेल के लिए। अब उसके आगे जो इसका मतलब बनता है रिग्रेट का, आप इसको सर्च कीजिए ताकि आपकी वोकैब भी साथ साथ स्ट्रांग होती रहे। आप उस लफ्ज़ को यहाँ पर लिखिए और जवाबात हमें सेंड कर दीजिए। ये हमारी वीडियो यहीं तक थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।